नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग Air Pollution, वायु प्रदूषण के बारे में चर्चा करेंगे। लास्ट वीडियो में मैंने पर्यावरणीय प्रदूषण की चर्चा की थी, जिसमें यह बताया था कि प्रदूषण बेसिकली, अ, उस चीज़ को कहते हैं जो कोई भी अवांछित पदार्थ जब हमारे पर्यावरण में मिलकर उसे दूषित करता है तो उसे प्रदूषण कहते हैं। इसी कड़ी में जो है आज का वीडियो जो है वो वायु प्रदूषण से संबंधित है। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि what is Air Pollution, वायु प्रदूषण बेसिकली होता क्या है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि इसमें स्पष्ट लिखा है कि Air Pollution may be defined as the presence of any solid, liquid और gaseous substance including noise and radioactive radiation in the atmosphere in such concentration that may be directly and indirectly injurious to human और other living organism, plants, property और interference with the normal environmental processes. आप समझ सकते हैं कि वायु में किसी भी हानिकारक ठोस, तरल या गैस का, जिसमें आवाज़ या ध्वनि तथा रेडियोधर्मी विकिरण भी शामिल है, इतनी मात्रा में मिल जाना जो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से मानव और अन्य जीवधारियों को नकारात्मक रूप से प्रभावित करता है, वायु प्रदूषण कहलाता है। इनके कारण पौधे, संपत्ति और पर्यावरण की स्वाभाविक प्रक्रिया में भी बाधा उत्पन्न होती है। मतलब यह कि Air Pollution बेसिकली वही चीज़ है कि अवांछित पदार्थों का हवा में मिलना। सिंपल वर्ड में अगर कहें तो अनडिजायरेबल मटेरियल्स जब एयर में मिक्स होता है तो Air Pollution उसको कहा जाता है। अब यहाँ वायु प्रदूषण के टाइप की अगर हम चर्चा करें तो हम उसे मोटे तौर पे दो पार्टों में बांटते हैं। सबसे पहला जो है वो है सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर, जिसे हिंदी में विलंबित या निलंबित कणिकीय द्रव्य भी कहा जाता है, और दूसरा गैस रूपी प्रदूषक या गैसियस पॉल्यूटेंट, जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड जैसे कई सारे गैसेज आते हैं। अब इसको एक एक करके हम स्पष्ट करते हैं। सबसे पहले हम आते हैं पार्टिकुलेट पॉल्यूटेंट्स पे। <laughs> पार्टिकुलेट पॉल्यूटेंट्स की अगर हम बात करें तो ये बेसिकली जो है धूल या कालिख या राख जो इसको हम कहते हैं, जो इंडस्ट्रियल चिमनीज या जो औद्योगिक प्रदूषण जिसको कहा जाता है, उसमें उससे ये फैलता है। इसका जो साइज होता है वो पॉइंट जीरो जीरो वन से पाँच सौ माइक्रोमीटर जो है व्यास में इसका रहता है। अगर हम बात करें पार्टिकुलेट, अ, जो मिलता है एयर में, अगर उसका डायमीटर पॉइंट जीरो टू माइक्रोमीटर से कम हो और वो एरोसोल में मिला हो और कोई व्यक्ति उसको सांस के तहत या किसी तहत उसके अंदर चला जाए तो वो हार्मफुल होता है, वो कहीं ना कहीं वो नुकसान पहुँच, पहुँचाता है। ये जो मेजर सोर्स है एसपीएम का या सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर का, ये बेसिकली बहुत सारे सोर्स हैं जिसमें सबसे महत्वपूर्ण सोर्स व्हीकल्स हो जाता है, पावर प्लांट्स होते हैं, जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी आप देखते होंगे कि वहाँ धूल कण वगैरह हमेशा उड़ता रहता है तो वो सब होता है, ऑयल रिफाइनरी, रेलवे, ये सब जो है बेसिकली यार्ड हो गए, मार्केट प्लेस या इंडस्ट्रीज़ हो गए, तो ये सब जो रीज़न है ये बेसिक सोर्स है जो पार्टिकुलेट पॉल्यूटेंट्स के मुख्य स्रोत माने जाते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें हवा में उड़ती राख, जिसको फ्लाई ऐश भी कहा जाता है, जो बेसिकली आप देखते होंगे कि कोल बर्निंग जो पावर प्लांट होता है वहाँ पे फ्लाई ऐश होता है, या ईंट वगैरह का निर्माण होता है तो उसमें भी फ्लाई ऐश उड़ता है, तो या लैंडफिल मटेरियल होता है उसमें भी ये होता है। तो वो ये सब जो फ्लाई ऐश मटेरियल है ये डायरेक्टली ह्यूमन के रेस्पिरेटरी सिस्टम को, उसके श्वसन तंत्र को भी प्रभावित करते हैं, लंग्स को इन्फेक्ट करते हैं, साथ ही साथ वेजिटेशन पे भी प्रभाव डालते हैं। जैसे एक सिंपल मैं आपको चीज़ बताता हूँ कि वेजिटेशन जो होता है या जो प्राकृतिक वनस्पति होती है उसको मुख्य तौर पे पत्तियाँ जो है वो उसके भोजन बनाने का कार्य करती है प्रकाश संश्लेषण की विधि से। अगर डस्ट जो है उनकी पत्तियों पे जम जाता है तो वो कहीं ना कहीं उनके प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया बाधित होती है, वो धीरे-धीरे उनको निगेटिव इम्पैक्ट डालता है और पौधे धीरे-धीरे सूख जाते हैं। उसके बाद जो अगला पार्ट है वो है सीसा तथा अन्य धातुओं के कण, लेड या अदर मेटल पार्टिकल्स। तो इसमें सबसे पहले जो आता है वो आता है टेट्राइथाइल लेड। टेट्राइथाइल लेड या सीसा जो होता है बेसिकली वो पेट्रोल में यूज़ होता है ताकि गाड़ियों का जो है इजी वे में रनिंग हो सके, उसका स्मूथ वे में चल सके। और जब ये गाड़ियाँ चलती हैं तो एग्जॉस्ट पाइप, जिसको हम लोग साइलेंसर वगैरह भी कहते हैं, उससे ये निकलता है और हवा में मिक्स हो जाता है। चूँकि ये काफ़ी छोटा होता है तो ये हवा में ईज़िली मिक्स हो जाता है और जब व्यक्ति उसको इन्हेल करता है, यानी जब उसको सांस के थ्रू व्यक्ति के शरीर में जाता है तो वो काफ़ी दुष्प्रभाव उसके हैं, जो बेसिकली रेड ब्लड सेल बनने में बाधा होता है, उसका इफ़ेक्ट किडनी पे होता है। इवन उसका इफ़ेक्ट जो है बच्चों पे अगर ज़्यादा पड़ा तो उन उनकी बुद्धि कमज़ोर हो जाती है, वो आ, मतलब एक तरह से आप कह सकते हैं कि दिमागी तौर पे वो बच्चे कमज़ोर होते हैं। दूसरा जो पार्टिकल्स है वो ऑक्साइड से रिलेटेड है। जो भी माइनिंग एक्टिविटी होती है, चाहे वो आयरन का एक्टिविटी हो, एल्यूमिनियम का हो, मैग्नीज का हो, जिंक का हो, जो भी मेटल एक्टिविटी होती है वहाँ पे जो डस्ट उड़ता है या जो उसका डिपोजिशन होगा, माइनिंग ऑपरेशन होगा, उससे जो भी राख वगैरह निकलेगा वो कहीं ना कहीं वहाँ के प्लांट्स को नुकसान पहुँचाता है और हवा में प्रदूषण भी फैलाने का काम करता है। तो आप देख पा रहे होंगे कि ये जो पार्टिकुलेट्स पॉल्यूटेंट्स है, चाहे वो फ्लाई ऐश हो, लेड हो या अदर ऑक्साइड्स हो, वो कहीं ना कहीं दुष्प्रभाव डालते हैं। अब अगर हम आते हैं यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे गैसियस पॉल्यूटेंट्स के बारे में, तो गैसियस पॉल्यूटेंट्स जो बेसिकली पावर प्लांट इंडस्ट्री या डिफरेंट टाइप ऑफ व्हीकल से जो निकलते हैं उसको गैसियस प्लांट्स कहते हैं, सॉरी गैसियस प्रदूषण या प्रदूषक कहा जाता है। इसमें आप देखते होंगे कि जो पॉल्यूटेंट है या जो प्रदूषक है उसमें कई सारे आपका उदाहरण में दिया है, जैसे कार्बन कंपाउंड है, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड है, सल्फर कंपाउंड है, सल्फ्यूरिक एसिड वगैरह हो गया, नाइट्रस ऑक्साइड हो गया, हाइड्रोकार्बन हो गया, एसपीएम भी यहाँ पे दिया हुआ है, सॉलिड या लिक्विड जैसे डस्ट वगैरह मिल जाता है, फाइबर्स कॉटन वूल में भी मिलता है। तो ये जो सारे आ, आपके पॉल्यूटेंट्स हैं वो डिफरेंट डिफरेंट सोर्स से निकलते हैं और ये कहीं ना कहीं हार्मफुल होते हैं और ये जो है हार्म जो है मनुष्य के रेस्पिरेटरी सिस्टम को, श्वसन तंत्र को प्रभावित करता है, विजिबिलिटी को प्रभावित करता है, उसके अलावा जो है आपके <clears throat> आरबीसी को प्रभावित करता है, अस्थमा पेशेंट या फेफड़े को प्रभावित करता है, आँख में इरिटेशन या आँख में लालिमा हो जाना, तो ये सारी चीज़ें मुख्य तौर पे प्रभाव डालता है। जैसा आप दिल्ली का कंडीशन देख ही रहे होंगे कि दिल्ली में जब स्मॉग होता है तो किस तरह की समस्याएँ उत्पन्न होती हैं, खासकर लंग्स डिजीज़ काफ़ी तेज़ी से फैलते हैं। अदर इम्पैक्ट की अगर बात करें तो सबसे पहला इम्पैक्ट एलर्जी है, जैसे कफ हो लोगों को होता है, जैसे दिल्ली में अक्सर आप लोगों को सुनता है कि मैक्सिमम लोगों को प्रदूषण से खांसी हो जा रही है। तो ये खांसी क्या है बेसिकली? ये खांसी बेसिकली एलर्जी खांसी है जो कहीं ना कहीं उस पॉल्यूशन से आता है। सांस लेने में तकलीफ़ होती है तो अस्थमा होता है। एस्बेस्टस माइनिंग में जो वर्कर लगे होते हैं उस उनको जो रोग होता है उसको बेसिकली एस्बेस्टोसिस कहा जाता है। उसी तरह से सिलिका वाले क्षेत्र में सिलिकोसिस होता है। जो कोयला वाले क्षेत्र में <clears throat> जो मजदूर लगे होते हैं उनको ब्लैक लंग डिजीज़ होता है, जिसको कृष्ण फुसफुस रोग कहा जाता है, एंथ्राकोसिस या न्यूमोकोनियोसिस कहा जाता है। बेसिकली ये निमोनिया टाइप होता है जिसमें सांस लेने में काफ़ी तकलीफ़ होती है और कई बार हार्ट फेल्योर भी हो जाता है इस कंडीशन में। इसके अलावा अदर इम्पैक्ट जो है वो basically global warming, green house effect या ओजोन डिप्लेशन से भी आते हैं। मैं यहाँ से संक्षिप्त में कर रहा हूँ क्योंकि global warming, green house effect, ozone depletion, climate change ये अलग ही एक बड़ा आयाम है जिसमें बाद में हम लोग चर्चा करेंगे। अगर हम बात करें प्रिवेंशन और कंट्रोल की तो इसको हम तीन पार्ट में बांट के देख सकते हैं। पहला कोई इंटरनेशनल लॉ क्या बना, दूसरा नेशनल लॉ क्या बना, तीसरा हम इंडिविजुअली क्या कर सकते हैं। तो अगर इंटरनेशनल लॉ की बात करें तो एयर पॉल्यूशन पे काफ़ी लॉ बने हैं, जिसमें सबसे आपको देख पा रहे होंगे कि ये लिस्ट है। इसकी विशेष जानकारी आपको इसके पार्टिकुलर वेबसाइट पे भी मिल जाएगा, जिसमें Air Pollution के लिए ट्रांसबाउंड्री एक्ट एक आया था, कन्वेंशन 1979 जिनेवा में हुआ था। इसके अलावा शिकागो कन्वेंशन हुआ था सिविल एविएशन पे, जिसमें ये कहा गया था कि जो हेलीकॉप्टर या जो हवाई जहाज़ में जो तेल वगैरह यूज होते हैं वो फ्यूल जो है काफ़ी प्रदूषण करते हैं, तो उसको कैसे कंट्रोल किया जाए। इसके अलावा United Nation framework Convention on climate change New York में 1992 में हुआ था, जिसमें क्योटो प्रोटोकॉल, पेरिस एग्रीमेंट की भी चर्चा बाद में की गई, जो लो कार्बन एमिशन की बात करता है। उसके बाद ओजोन को लेके समस्या हुई थी तो इस पर भी कन्वेंशन हुआ, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल वगैरह आया। तो ये सारी जो चीज़ें हैं ये कहीं ना कहीं Air Pollution से ही डायरेक्टली इनडायरेक्टली रूप से संबंधित है। अगर भारत में नेशनल लॉ की बात करें तो सबसे पहले 1981 में आता है air prevention and control of pollution act, बाद में उसको 87 में अमेंड किया गया। फिर एक रूल आया था यूनियन टेरिटरी के अलग से 1983 में। फिर इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 में, जो कि बहुत ब्रॉड एक्ट है, जिसमें न सिर्फ Air Pollution, वाटर पॉल्यूशन, सारे पॉल्यूशन को इंक्लूड किया गया है। इसके अलावे हैजार्डस वेस्ट या रिसाइकिल प्लास्टिक मैन्युफैक्चर या यूजेस जो रूल आया है, इसमें भी प्रदूषण को रोकने की बात कही गई है। अगर हम अपनी बात कहें कि हम लोग क्या एक्शन ले सकते हैं, तो इसमें सबसे पहले कि हम जो भी एनर्जी यूज करें वो स्टार रेटिंग यूज करें, चाहे घर में या बाहर कहीं भी ऑफिस में। कारण क्या है कि हमारे यहाँ जो बेसिक एनर्जी का सोर्स है वो थर्मल एनर्जी है, और थर्मल एनर्जी जो है वो कोल कोल बेस्ड ज़्यादा है। तो अगर जितना ज़्यादा एनर्जी एफिशिएंट होगा तो कंजप्शन ऑटोमेटिकली कम होगी, तो इनडायरेक्टली रूप से वो फ़ायदा होगा। दूसरा कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट यूज करें, कार पूल करें, मतलब डेली व्हीकल निकालने की ज़रूरत नहीं है। अगर शॉर्ट डिस्टेंस है तो पॉसिबल हो तो हम कार्बन एमिशन में योगदान जो है कम करें। इसके अलावा सीएनजी वगैरह यूज़ करें, इन्वायरमेंटल फ्रेंडली जो है पेंट्स या क्लीनिंग प्रोडक्ट यूज़ करें। वुड की जगह हम नेचुरल गैस यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा पब्लिक और कम्युनिटी में अवेयरनेस फैलाएँ कि कैसे हम Air Pollution को कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि प्रदूषण जो है मुख्य तौर पे एक मानव जनित समस्या है। वर्तमान समय में इतने औद्योगिक विकास हो रहे हैं और ये विकास ज़रूरी भी है मानव सभ्यता के लिए। तो इस संदर्भ में हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि पर्यावरण से संतुलन बना के आगे बढ़ा जाए और कहीं ना कहीं नियो डिटर्मिनिज्म का जो कॉन्सेप्ट है उसको लागू किया जाए, ताकि बेहतर तरीके से हम पर्यावरण का संरक्षण कर सकें, उसको बचा सकें। तो बेसिकली ये ओवरऑल आपको एक ब्रॉड व्यू है जो Air Pollution से रिलेटेड है। इससे काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं डिफरेंट डिफरेंट एग्ज़ाम में भी, जिसमें बेसिकली यही पूछा जाता है कि किस टाइप के गैसियस पॉल्यूशन से किस टाइप का रोग होता है। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे। I hope आपको ये अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग वाटर पॉल्यूशन पर चर्चा करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।